और ये गारंटी एक और आ चुकी है हैट्रिक की 2024 में भी। शांतनु हैं मेरे साथ, शुभरास्था जी हैं मेरे साथ, संजय जी और साथ ही यहाँ स्टूडियो में ऋषि मिश्रा है। अब अगर यही शांतनु इसी हिसाब से चलता रहा तो फिर तो मेरे ख्याल से अब 29 की तैयारी करनी चाहिए इंडी गठबंधन को।
अमन, जो कल के नतीजे आए हैं मेरे ख्याल से उससे 24 का जो कौतूहल है, 24 का जो भी एक क्यूरियोसिटी थी वो काफी खत्म हो चुकी है। पिछली बार ये तीनों इलेक्शन भाजपा हार गई थी, अगर आपको याद हो 2018 में, छत्तीसगढ़ भी, मध्य प्रदेश भी, राजस्थान भी।
हाँ तीनों।
और उसके बाद भी जब लोकसभा के चुनाव हुए तो कम से कम भाजपा को 12 से 15% वोट प्रतिशत ज्यादा मिला नरेंद्र मोदी के नाम पे, जब लोगों को पता लगा नरेंद्र मोदी का चुनाव है। और जब अभी इतना अच्छा मिला है तो लोकसभा में तो बिल्कुल, अगर ये इतनी बड़ी हिंदी पट्टी में और उत्तर प्रदेश में तो हमें दिख ही रहा है कि सीटें अच्छी मिलेंगी, तो यहीं से 150-200 सीटें पूरी हो जाती हैं। जो जाति वाली हम बात करी थी उसमें मैं एक बात कहना चाहूंगा, उस समय बात अधूरी रह गई कि हम एक चीज को, फिनोमेना को भूल रहे हैं, जो 22 जनवरी को उत्तर प्रदेश में अयोध्या में राम मंदिर का जो उद्घाटन होने वाला है, उससे जो एक जो जाति के अलग हटके जो हिंदू वोटर है जो साथ आएगा, उसको I think पहले से एंटिसिपेट करके ये जो जाति का कार्ड खेला जा रहा है, वो उस किरण में भी हमें उसको देखना पड़ेगा। और वो जाति का कार्ड फेल हो रहा है, जैसा हमने सुभाष ने भी कहा कि भाई 100 करोड़ रुपए खर्च करे, और बिहार में आपको ऐसी कौन सी नई जानकारी मिल गई जिसके हिसाब से कोई सामाजिक न्याय नया हो सकता है?
लेकिन शांतनु वो 18, वो तो इन चुनावों में भी ट्रेल है, शायद मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान में दिख गया हिंदी पट्टी में कि 80 ने बटने से शायद मना किया, 80 नहीं बटा।
नहीं, बिल्कुल ठीक करे। और मेरे ख्याल से देखिए, जाति क्या एक सामाजिक न्याय का एक तरह का एक इंस्ट्रूमेंट है, और लेकिन जब जनता को दिखता है कि जो सोशल डेवलपमेंट पॉलिसीज हैं, जो भी अफर्मेटिव एक्शन है वो जनता तक पहुंच रहा है, तो शायद वो ऐसा नहीं कि जैसा संजय जी ने कहा, किसी ने कहा जाति खत्म हो चुकी है, लेकिन हाँ, जाति एक प्राइमरी फैक्टर से हटकर सेकेंडरी और या टर्शरी फैक्टर होता जा रहा है, क्योंकि एक लाभार्थी जो है वो नई जाति बन रही है, उसको घर मिल रहा है, उसको डीबीटी से कैश मिल रहा है, उसको अलग अलग स्कीमें मिल रही हैं, उसको स्टोव मिल रहा है, उसको राशन मिल रहा है, तो उसे जाति ऐसा इंस्ट्रूमेंट नहीं लगता है कि उसी के थ्रू वो सामाजिक न्याय ले सकता है, क्योंकि सोशल पॉलिसीज की डिलीवरी बहुत स्मूथ हो चुकी है। तो जाति का जो एक फैक्टर भी है वो भी एक सेकंड और टर्शरी कैटेगरी में पहुंच रहा है।
ऋषि ठीक बताओ ऋषि, क्या कहना गलत होगा इस हिसाब से, जिस रफ्तार से, जिस मतलब जीतती जा रही है लगातार बीजेपी, मतलब कहना क्या गलत होगा कि अब 29 की तैयारी करनी चाहिए आप लोगों को कि कम से कम 29 इंश्योर कर पाए, वरना 34 तक ना चले जाए।
देखिए देखिए शांत अब देखिए शांत देखिए मैं शांतनु, अब शांतनु भाई विद्वान आदमी है, लेकिन अब गांव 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 नहीं जाते, बेचारे गांव थोड़ा घूम घूम लिया कीजिए। वहाँ आज भी संजय जी इसको बेहतर बताएंगे कि आज भी हिंदुस्तान में खासकर जो चुनावी पैटर्न है अमन जी, कास्ट के आधार पे ही वोट होता है और कास्ट के आधार पे ही टिकट दिया जाता है। जहाँ जैसे राजस्थान में ही ले लीजिए, यदि जाट बहुल एरिया है तो आपने क्या किसी दलित को टिकट दे दिया क्या वहाँ पे? या दलित बहुल एरिया है तो किसी ब्राह्मण को टिकट दे दिया क्या आपने?
तो ये कहना चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी हो, देखिए मैं पार्टी पॉलिटिक्स अलग बात है, लेकिन यदि जहां एक विश्लेषण की बात है तो हर पार्टी, कांग्रेस बीजेपी जितने भी पॉलिटिकल पार्टी है, कास्ट को नज़र में रखते हुए ही टिकट दिया जाता है। और एक कास्ट एक बड़ा आधार होता है वहाँ पे कैंडिडेट जब आप फाइनल करते हैं, और जीत का आधार में भी उसका ही होता है।
लेकिन उसी ऋषि भाई, ऋषि उसी जाति की दीवार को संभवतः गिराया उत्तर प्रदेश ने 2022 में।
आप मध्य प्रदेश में ओबीसी जी जी क्यों क्यों जी
उसी जाति पूरा करने दीजिए ना, उसी जब प्रचंड बहुमत 325 सीटें मिली योगी आदित्यनाथ को, तो वहां तो था ना MY factor से लेकर मुस्लिम यादव, अब एक ही MY factor चल रहा है, महिला और युवा।
जी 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 फिर जी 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 ना, अच्छा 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 जी जी
पहले होता था मुस्लिम यादव MY, अब चल रहा है महिला युवा फैक्टर। तो वो जाति की दीवार तो गिरी है संभवतः अब मध्य प्रदेश में भी, राजस्थान में भी, छत्तीसगढ़ में भी, तो वो तो देश भी आगे बढ़ रहा है जाति की दीवार से।
अच्छा, अब हम बोले फिर आप लोग क्यों
बंटवारा पॉलिटिक्स को जवाब तो सर वोटर ने दिया है।
फिर आप लोग क्यों कहते हैं कि अमित शाह ने तो मास्टर स्ट्रोक मार दिया, जाटव से गैर जाटव को बीजेपी की तरफ कर लिया, ओबीसी में यादव से गैर यादव ओबीसी बीजेपी के साथ कर लिया।
ऋषि भाई कौन सा?
ये मास्टर स्ट्रोक है, सोशल इंजीनियरिंग है, सोशल इंजीनियरिंग है।
नहीं तो इसके
अरे सोशल इंजीनियरिंग है, जब ये बीजेपी कर ले तो सोशल इंजीनियरिंग है, दूसरी पार्टी करे तो भाई ये कास्टिज्म है।
जरिए क्या, इसके जरिए समाज को तोड़ा गया? ऋषि क्या समाज को तोड़ा गया? ऋषि क्या समाज को तोड़ा गया? अच्छा शुभ रास्ता, ठीक ठीक, शुभ रास्ता।
ये कौन सा फॉर्मूला हो गया? <laughs>
जब मतलब हरियाणा में गैर जाटव सीएम हो जाता है तो फिर वो नैरेटिव कहां फ्लॉप हो जाता है, मतलब ये ऋषि का तर्क है।
यार जाट
ठीक है,
नहीं, मैं तो जी, मैं तो एक बात संजय जी तो खैर ग्राउंड की रिपोर्ट्स के साथ आपसे बात करेंगे।
संजय जी आ रहा हूं जी, शुभ रास्ता।
मैं एक बहुत बेसिक सी बात कर रही हूँ अमन जी। जो भी जाति की राजनीति को लेकर के इतने आग्रही हैं, जो मैंने तेलंगाना पे सवाल पूछा है, बार बार उस सवाल को दरकिनार कर दिया जा रहा है। मैं तो पूछ रही हूं ना, आप आज ऐलान कर दीजिए ना कि रेवंत रेड्डी को हम चीफ मिनिस्टर नहीं बनाएंगे। उन्होंने बहुत अच्छा काम किया पार्टी के लिए, लेकिन वो डोमिनेंट कास्ट से हैं, रेड्डी वोट का हम सम्मान करते हैं, लेकिन हम जो वहां सीएम बनाएंगे वो दलित सीएम बनाएंगे। भट्टी जी हैं, वे बहुत बड़े नेता हैं और दलितों के बहुत बड़े नेता हैं तेलंगाना में। उसके अलावा भी उनकी इंडिपेंडेंट जो पहचान है वो भी एक बहुत स्ट्रांग लीडर की है, कह देना। और दूसरी चीज ये है अमन जी कि ये जो बात कही जाती है भाजपा करे तो सोशल इंजीनियरिंग, हम करें तो ये बात वो नहीं है। बात यह है कि भाजपा क्या शुरुआती राजनीति वैसी कर रही है या वो रिस्पॉन्स में वो राजनीति कर रही है। जनता भी तो ये देख रही है। आपने ओबीसी ओबीसी कर करके मध्य प्रदेश में चुनाव का माहौल बनाने की कोशिश की, कोई एक बार समझा देता कि शिवराज जी की कास्ट क्या थी, एक बार कोई समझा ही देता ना सामने जाकर के। आप समझिए कि जो ऋषि जी कह रहे हैं कि ग्राउंड पे घूमने की जरूरत है शांतनु जी को, मैं ऋषि जी को कह रही हूं, बहुत सम्मान के साथ कह रही हूं कि ये जो भारत जोड़ो टाइप की यात्राएं होती हैं, इन यात्राओं के अलावा एक्चुअली ग्राउंड पे जाकर के गुणने मनने की जरूरत है कि भारत का समाज कहाँ है, किस तरफ खड़ा है। वो चार लोगों के साथ फोटो अप करवा करके उस यात्रा की सफलता को मत देखिए। अगर किसी ने ढंग से समझाया होता कि भाजपा ने खुद कह रहे हैं ऋषि जी कि जब लिस्ट जारी होती है तो कास्ट लिख करके आता है सामने, तो ये चीज तो कांग्रेस भी करती ना, कांग्रेस भी करती कि जिस राजनीति की वो बात कर रहे हैं उस राजनीति को साधने के लिए वैसे ही लीडर्स को फ्रंट पे करती। पर अभी तक तो आप कश्मीरी पंडित
ठीक, शुभरास्ता, एक अपडेट है मुझे देना जरूरी है सीपी जोशी के घर के बाहर से।
जी।
मेरे सहयोगी भवानी इस वक्त मेरे साथ जुड़ चुके हैं क्योंकि अरुण सिंह वहां पर पहुंचे हैं। भवानी।